प्रधान मंत्री नरिंदर मोधी ना ड्रेम प्रोजेक्ट नो गुजरात मा व्याप वद शे त्यारे पातनगर गाधी नगर मा मैट्रो ने प्रधान मंत्री नरिंदर मोधी लीली जंडी आपशे मोटिरा स्टेडियम धी महात्मा मंदिर सुधी ना मेट्रो रूट नो आयों जन कर्वा मा आधी हो छे मोटिरास ट्याडियम थी गांधीनगर सेक्टर 1 सुधीनी मैटों शरू थी गिफ्ट सीटी सुधीनों ब्राँच रूट ने 516 में सप्टेमबर थी शरू थी गांधीनगर सुधीनी मैटों प्रधान मन्द्री नरिकंगमोदी लिली जर्डियाप। एटलूज नहीं, गिफ्ट सिटी मां मेट्रो टेन नो 7.56 किलोमेटर सुधी नो सर्कुलर रूट पन शरू थशे गिफ्ट सिटी मेट्रो टेन ना सर्कुलर रूट नो अंदाजित खर्च 2023 करोण नो आखवा मावी रहो छे एटलूज नहीं, अमदवादना एरपूर सुधी पन मेट्रो टेन लंबावा शे अमदवादना कोटीश वर्ति एरपूर सुधी नो 6.33 किलोमेटर सुधी नो मेट्रो नो 9 रूट तयार करवा मा आउशे अम्दवाद मा एरपूर्ट सुधी नी मेट्रो ट्रेन कनेक्टिवीटी वधारवाना प्रोजेक्ट माटे अंदाजित 1889 करोडनों खर्च थाशे अम्दवाद अने गांधी नगर बाद सूरत मा सत्वरे मेट्रो ट्रेन सेवा शरू थाशे बाद मा वडुद्रा ने राजकुट मा पन मेट्रो ट्रेन शरू करवानों सरकारनों आयोजन छे लगबग 10,438 करोडना अंदाजित खर्च साथे वडुद्रा मा ओगर 40.10 किलोमेटर मेट्रो ट्रेन रूट शरू करवा मा आउशे जेरे 10,024 करोडना अंदाजित खर्च साथे राजकुट मा साड़त्रे स्पोड 20 किलोमेटर नों मेट्रो ट्रेन रूट शरू करवानों आयोजन छे राजसरकारे मेट्रो ट्रेन ना चार नवा प्रोजेक्ट मा टेई केंद्र सरकार नी मंजूरी मागी छे केंद्रा नी मंजूरी मरतानी साथे ज मेट्रो प्रोजेक्ट नी कामगीरी शरू करवा मा आउशे अमदावादियों मेट्रो नी सफर करता थाई गया छे हवे गांधी नगर वासियों ने पण मेट्रो ट्रेन टुक समय मा मढ़वा जई रही छे बीजा क्या शहर छे अने कई वो रूट छे के जहां पन हवे मेट्रो थोड़ा वर्सों नी अंदर दोड़वा लाग से आज साथे बात करवा माटे आपनी साथे जुडाया शे पुषकर शिंगला के जे गुजरात मेट्रो ट्रेन कॉर्पोरेशन ना चीफ जनरल मेनेजर कॉर्पोरेशन प्लानिंग छे तेमनी साथे बात करिया पुषकर जी एहमदाबाद और गांधी नगर में अभी शुरू होगा एहमदाबाद और गांधी नगर कनेक्ट भी हो जाएगा गांधी नगर में इसके अलावा कहां पर मेट्रो का अभी प्लानिंग है और एहमदाबाद में क्या ये रूट बढ़ाने का कोई प्लानिंग किरियन बाई अभी दो प्रोपोजल हमारे पास जो ऐसे हैं जो कि गुज्ञात सरकार के द्वारा सभीकृत किये जा चुके हैं और भारत सरकार को सेंक्शन के लिए भेजे गए हैं उसमें सबसे अच्छा जो एक प्रजेक्ट है जो वो है मेट्रो कनेक्टिविटी टू एरप तक उसके अलावा दूसा जो प्रोजेक्ट है उसमें गिफ सिटी के अंदर एक सर्कुलर लूप बनाया जाएगा जिसमें कि गिफ सिटी के अंदर सारे ओफिसीज को ड्रेक्ट मेट्रो की कनेक्टिविटी उपलब्ध हो जाएगी और ये प्रपोजल अभी भारत सरकार के जैसे ही संक्षन होंगे इन पर कारे शुरू हो जाएगा तो अगामी दो सालों में अच्छा इसमें काम आपको सेवाएं मिलने की उमीद है सर्थ, मेट्रो का जो आपने बताया कि गिफ सिटी के अंदर ये स्दूड़ाओंडिंग शुरू हो गा वो कितने किलोमेटर का रहेगा और क्या पूरा गिफ सिटी कावर कर लेगा? जो gift city के अंदर जो चलेगा लगबग वो 8 km का होगा circular loop में और उसमें 6 stations का प्राहधान है जो gift city के अंदर बनेंगे तो उसके साथ जो भी office वहां पे बने हुए है सबको directly walking distance पे ही उसमें connectivity मिल जाएगी देखे हैं अमताबाद गांदी नकर और सूरत में अभी काम चल रहा है गुजरात के दूसरे कौन से ऐसे सहर है जिनको अभी सुचित किया है गुजरात सरकार ने अभी सूरत के अलावा जो दो नए शहरों का जो मैट्रो का प्रपोजल जो की गुजरात सरकार द्वारा सभीकृत हो के भारा सरकार के बस गया है उसमें एक तो है बरोदा दूसरा है राजकोट दोनों में जैसे ही प्रपोजल सेंक्शन होंगे उसके बाद कारे शुरू हो गया तो उसके कितने समय के बाद वो रन शुरू हो जाएका जो हमारा एक्सपेरियंस है मेट्रो का कोई भी प्रपोजल जो प्रजेक्ट जब कारे शुरू हो जाता है उसमें चार से पांच साल लगते हैं तो चार साल के बाद आप यह एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि हम उसमें कुछ सेवाओं का विस्तार स्टार्टिंग कर सकते हैं फिर दीरे-दीरे जैसे से काम पूरा होता जाता है उनकी सेवाओं का विस्तार किया जा सकता है बहुत-बहुत सुक्रिया बात करने के लिए तो सूरत मी अंदर मेटोनों काम चाली रही हूँ छे राजकोट वडोद्रा नवा सहरों के जेने मंजूरी गुजात सरकारे केंद्र सरकार पासे मागी छे आउ प्रांथ हवे अम्दावाद वासियोंने सीधी एरपोर्ट सुधी नी मेट्रो पन तुक समय मां मली सके छे केमरामेन करण प्रजापती साथे हीरेन राजगुरू एवबिप असमीता गांधी राभू